नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप एयरटेल thanks app से कॉल हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं तो आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। अगर आप एयरटेल कंपनी का सिम यूज़ करते हैं और, और आप उसकी कॉल हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं एयरटेल thanks app से, तो आप एयरटेल thanks app से उसकी कॉल हिस्ट्री कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं। इनकमिंग या आउटगोइंग, या आपने किसी पर कॉल किया या आपके फ़ोन पर कितनी कॉल आई हैं, वो आप सभी कैसे चेक कर सकते हैं। तो यही इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है ताकि आपको समझ में आ जाए कि आप उसको कैसे चेक कर पाएंगे और कैसे आप उसको कॉल हिस्ट्री को निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, मैं आपको सही से समझाऊंगा कि आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपने फ़ोन की स्क्रीन पर चलना पड़ेगा। मैं आपको वहां पर एयरटेल thanks app के माध्यम से वहां पर सभी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए फ़ोन की स्क्रीन पर चलते हैं और समझते हैं कि हम अपने फ़ोन में एयरटेल thanks app से कॉल हिस्ट्री कैसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ़ोन की स्क्रीन पर चलते हैं।
तो यहाँ पर मैंने अपना एयरटेल thanks app है जो है ओपन कर लिया है अपने मोबाइल में। आपको भी अपने मोबाइल में ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको वो वाला फीचर देखना है जिससे कि आप अपनी कॉल हिस्ट्री चेक कर पाएंगे। तो वो तो वो हम यहाँ पर देख लेते हैं कि वो फीचर यहाँ पर कहाँ पर है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर मोर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे। My Airtel banking, setting, help and support, shop, Airtel explore, location, track request. तो यहाँ से देख सकते हैं माई एयरटेल। तो यहाँ पर कौन कौन से ऑप्शन है, manage account, transaction history, bank wallet profile, e bill, Airtel backup. Manage account में क्या है, यहाँ से आप प्राइमरी, अदर या कुछ भी अकाउंट ऐड कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में क्या है, आप यहाँ से रिचार्ज के बारे में पता लगा सकते हैं कब हम रिचार्ज करवाया। Bank wallet profile, e bill, e bill में आपको यहाँ पर कोई भी डाटा देखने को नहीं मिलेगा। एयरटेल बैकअप, एयरटेल बैकअप क्या है, इससे आप अपने जो भी आपके मोबाइल में म्यूजिक वगैरह, फोटो वगैरह कोई भी डाटा है, आप यहाँ से इसको एयरटेल thanks app पर अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखने के बाद में आप यहाँ पर बैंकिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन है, जैसे कि payment setting, notification setting, app personalisation. तो मैं आपको सच सच यहाँ पर बता देता हूँ कि आपको यहाँ पर कोई भी ऐसा फीचर देखने को नहीं मिलेगा जिससे कि आप अपनी Airtel SIM की यहाँ पर कॉल हिस्ट्री निकाल सकते हैं। तो एयरटेल thanks app से कॉल हिस्ट्री नहीं निकाल सकते हैं। तो आपको जो भी वीडियो यूट्यूब पर देखने को मिलेंगी वो सारी फेक हैं। आप एयरटेल thanks app से कोई भी कॉल हिस्ट्री चेक नहीं कर सकते हैं। तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि आप अगर एयरटेल thanks app की कॉल हिस्ट्री निकालना चाहते हैं, अगर आपको कोई बता रहा है कि एयरटेल thanks app से कॉल हिस्ट्री निकल जाएंगी, तो ये बिल्कुल गलत है। आप एयरटेल thanks app से कोई भी कॉल हिस्ट्री यहाँ पर नहीं निकाल सकते, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसा कोई भी फीचर देखने को नहीं मिलेगा।
तो दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि आप एयरटेल thanks app से कोई भी कॉल हिस्ट्री बिल्कुल भी चेक नहीं कर सकते हैं। जो भी आप वीडियो देखते हैं या यूट्यूब पर कोई भी वीडियो इसके बारे में बताता है आपको कि एयरटेल thanks app से आप अपनी कॉल हिस्ट्री चेक कर सकते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि वहां से आप एयरटेल thanks app से बिल्कुल भी कोई भी कॉल हिस्ट्री चेक नहीं कर सकते हो।
आप यहाँ से कोई भी कॉल हिस्ट्री, इनकमिंग आउट कुछ भी नहीं देख सकते हो, क्योंकि इसमें आपको कोई भी ऐसा फीचर देखने को नहीं मिलेगा जिससे कि आप अपनी कॉल हिस्ट्री यहाँ से निकाल सकते हो। हाँ, अगर आप सच में कॉल हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं तो, तो आपको कंपनी की तरफ एक एसएमएस करना पड़ता है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको कस्टमर से वहाँ पर जानकारी लेनी होगी कि हम अपनी कॉल हिस्ट्री कैसे चेक कर सकते हैं। तो उसी के माध्यम से आप अपनी कॉल हिस्ट्री चेक कर पाएंगे, वरना आप किसी भी प्रकार से कॉल हिस्ट्री चेक नहीं कर सकते। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आप कोई भी वीडियो देखते हैं, अगर आपको कोई बताता है कि कॉल हिस्ट्री हम एयरटेल thanks app से चेक कर सकते हैं तो वो बिल्कुल गलत है। आपको ऐसी वीडियो बिल्कुल भी नहीं देखनी है, क्यों-, क्योंकि एयरटेल thanks app से हम कॉल हिस्ट्री चेक ही नहीं कर सकते। तो मैं आशा करता हूँ आपको यह पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि आप एयरटेल thanks app से कोई भी कॉल हिस्ट्री यहाँ पर चेक नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों यही समझाने वाला था मैं इस वीडियो में। अगर आप एयरटेल thanks app से कोई भी कॉल हिस्ट्री के बारे में जानना चाहते हैं या कुछ भी आपको कोई भी बताता है तो आपको वहाँ पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, क्योंकि वो आप वहाँ से एयरटेल thanks app के माध्यम से कॉल हिस्ट्री चेक नहीं कर पाएंगे। तो मैं आशा करता हूँ आपको यह हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को Like करें। वीडियो को Like करने के साथ साथ में चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी प्रकार की वीडियो अपलोड करता रहता हूं जो कि आपके लिए बहुत यूजफुल होती हैं। तो आपको हमारे चैनल को Subscribe कर लेना है। मिलते हैं फिर ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thanks for Watching, LOVE YOU ALL.